नमस्का दर्शकों, मैं पिया गुपता, आप सभी का बहुत-बहुत सुपागत करती हूँ आपके अपने बेहत खास कारेक्रम स्वास्त संजीवनी में स्वास्त के बारे में विशेश चर्चा लेकर और साधी साथ बहुत साई जानकारी लेकर आप सभी के सामने हम फिर से हाजर हैं और आप सभी को अच पिर से बताने वाले हैं कि हिल्दी रहने के यानि की स्वास्त रहने के फिट इन फाइन रहने के क्या क्या तरीके हो सकते हैं सही मार्ग दर्शन योग एवं प्राकर्तिक चिकित्सा के माध्यम से जी हाँ जब योग एवं प्राकर्तिक चिकित्सा की बारे में बात की है तो आप सभी को बताना चाहती हूं हर बार की तर आयस कारिक्रम के माध्यम से हमारे साथ स्टुडियो में मौझूद है योग एवं कॉल्स करके हमें बताते हैं कि उन्हें आपकी दवाईयों से कितना जादा फायदा होने लगा है और जो उमीद के उन्होंने छोड़ दे थी, ठीक होने की, कहीं न कहीं वो उमीद की किरन भी वापस आ गई है, खुशियां भी वापस आ गई है, आज आप से जानना चाहूंग आफस भी जाता है, उसको भी दर्द की शिकायत होती है, बताईएगा, अगर दर्द की हम बात करें तो दर्द में तो बहुत ही अच्छे रिजल्ट आते हैं, एक तो क्या करें, दूद में हलती डालके तो वैसे पिए, इससे बहुत अच्छा इपक्पड़ेगा, दूसरा अच्छा इपक्पड़ेगा, फिर तलीवी चीज़े ना खाएं, मैद्दा की चीज़े ना खाएं, प्रिजरा इटम ना खाएं, तो उससे बहुत अच्छा इपक्पड़ेगा, और मालो किसी को भी कैसा भी दर्द हो, तो जो हमारे नंबर चल रहे हैं, उसमें पूरी एक वार बताएं, तो उसमें हम क्या योग करवा सकते हैं, क्या प्राकरती चिक इत्शा करा सकते हैं, क्या उसमें फिर आर्वेदिक दवाईया हो, हमारी डाक्टर फिर्वूसी हिसाब से, तो वो पूरा एक डिटेल करके हम आपको बेज़ेंगे, तो वैदिक उपचार का में देश से यही है, कि आप सबस्त हो जाएं, जो दर्द से जो अपरेशन की नोबता आ जाती है, वो आपको ना आए, और दर्द तो कैसा भी हो, किसी तरह का भी हो, तो वैदिक उपचार से धीरे धीरे उसको ठीक करने में साहिक सी दोगा, बहुत ही अच्छे उसके रिजल आ बताएंगे, तो मेरा यही कहना है, अगर किसी को भी कैसा भी दर्द हो, तो एक तो पूरी डिटेल बताए, तो लिखवाए, क्यों दर्द है, कम से दर्द है, कितनी आप दवाईयां खा रहे हो, तो अगर पूरी आपकी एक बार हिस्ट्री आ जाए, तो फिर हम और अच्छ किया है, अगर मालो कोई भी आपको दर्द है, तो एक बार 15 रुपे का मंगा के देखें, आपको दर्दों में बहुत अच्छा अराम मिलेगा, बिलकुल बंसल जी और यहां पे आप सभी सुन रहे हैं कि वैदिक उपचार के रिजल्ट्स के बारे में हर एपिसोट में हम आ आपको लोगों से भी मिलवाते हैं जिन्हों ने वैदिक उपचार के माध्यम से अपना इलाज कराया और आज जीवन को किस तरीके से अपने व्यतीत कर रहे हैं तो चलिए, आईए आपको आज फिर से दिखाते हैं कि कैसे जीवन में इनके परिवर्तन आया है और इनके रो उपकष्कुल जाता हैि सोब स्कूल जाने से पहले, खट्ए मॉट्ञ करता था हAre रंग की तो इसको मैंने वो दही में तो च्छे चरा संही कर रहाता है तो किता वेदिकुटार कं पर नहीं हो जी जी च photographed आज हो कि आप टनी को कुछ बिल्डा एक हो human-sब jsु शुरू कई एफ ंने tree के आए टो आप किटरना फाम पड़ ऑफ जीओ लोलियांतो बंद हो गया इता है आप अजोमें उन्ति अटारी बनसल जी जहां पर आपने बताया है कि जलिवरी के बाद लेडीज का पेट बढ़ जाता है उसे कम करने में सहाई एकसिद होती है आप से जाना चाहूंगे डिलिवरी की कितने समय बाद से इस पट्टी को बादना शुरू कर देना चाहिए डिलिवरी वैसे तो बच्छा जैस के रएं म्ल रही है अगर आप पेत के लाज přेट आप को बाद रहा है कि किस में पीट, इस फ़ाने के लिए अगर आप bu मोटापे का इलाज शुरू कर सकते हैं आगे बढ़ेंगे इसी के साथ बात करेंगे आज की पहली कॉलर से मॉनिका जी जोड़ गई है भटेंडा से स्वागत आपका अलो जी नमस्कार बताएगा बनसल जी आपको सुन रहे हैं हाँ बताए मॉनिका जी नमस्कार जी जी सर्माने आपके दो तें दिन पहले बदागी थी अच्छा बहुत अच्छा kit वही उसके वेट के बारेमेर उसके काम के बारेमें वेट क्यतना है उसका वेट मतालिस केजी है करी अधो उसको भी एक पhouse लू ठंडी पट्टी बंधनवाना उसको भी जैसे इसे गरम कहते हैं पट्टी को देख लो गरम है और यह ठंडी पट्टी है एक तो यह भी बांदे पहले इसको पानी में निचोड़ का चीदर है यह देख लो दोनों तरफ से क्योंकि यह बड़ी मैडिकेटिड होती बहुरी जबरदस्त पट्टी है इसको पा बढ़ेगी बहुत ही अच्छा रिजट आएगा और यह हमारे यहां से बंगा ही लेना क्योंकि अब ते बहुत ही सस्ती कर रखी है बहुत ही सस्ती पट्टी है अब यह देखोगे ताब लेकिन यह मैडिकेटिड है बहुत जबरदस्ती का सौप्टिक्रेट कपड़ा होता ह यह कपड़ा भी अलग टाइप का है क्योंकि हमने बहुत ही जबरदस्त तरीके से सौध करकर बगार केमिकल का करवाया है बहुत ही इसमें ध्यान रख्या है कि कम से कम केमिकल का हो करें और इसको जैसे बात देंगे तो खुद पता चलेगा कि कितना जबरदस्ती एफेक्ट तो यह करें और भाया के लिए वैदी कुपचार का पूरा सेट बंगाना पूरा सेट बंगाना उसमें कोई चूक मत करना उससे बहुत एफेक्ट पड़ेगा मोनिका जी चली मोनिका जी अपने सुन लिया है कि वैदे कुपचार का सेट आपको मंगवाना होगा और साथ ही स आगे बढ़ेंगे इसी के साथ अगले कॉलर से बात करते हैं गोदावरी जी हम ऐसा जुड़ गई है राजस्तान से इस वागत है आपका नमस्कार को दावरी जी बताएं हाँ सर मेरे मोटापे के लिए पूछना था मोटापे के लिए गरम ठंडी पट्टी बांदो जी इससे बहुत अच्छा इफेक्ट आएगा खाना खाने के बाद गरम पानी प्योग और सफेद पेटे काजूस पर वैदी कुपचार में पू अच्छी तरह बांद लेना देख लें पेट पत च्छी तरह इसको बांदे और उसके ओपर ही यह जो घरम कपड़ा है इस बहुत ही अच्छा ही बांदे और वैदी कुपचार का पूरा सेट बहा out, फिर नापना कितना आपको फरक नजर आएगा और वेड कर लेंगों पूरा वेड करें और हर चीज को नाप लें чисक आपको किला एफएक्ट आपकेड़ाएगा और एक एक अपड़ी भीमारी जो आपको बनसल जी तो यहां पर दर्श को आप सभी सुन रहे हैं मुटापे से निजात पानी के लिए आपको ये गरम और ठंडी पती जल से जल्मंगवानी होगी इसके साथ बर्क तो जल्मंगवानी पानी के लिए रहे हैं आपको उन से मिलवाने का जिन्हों ने अपने शरीर की बिमारियों को कैसे दूर किया आप बनसल जी के मांगदर्शन में आने के बाद आएए आपको दिखाते हैं पर दोगार आपको पहले तो तैफएट निगला तो मैंने टाइफएट की लाज्गा है वह दावाई करवाई मेहीं से नाजना से पिर उसके बाद मैं अभी मैंने यहां जब आपका वो देखा तो यहां ले ले लिगा अजा आज़ागी सुगर कीपने तो यहां प्रेश्ट सूगर मैं सरवाई का कि परोब्लम थी पहले पेदा उसके बाद में दोने में दौप ले दी ताब में से काफिम निग रहूँ है और सूगर की दौऑ कि दौएगा है अब एक में अपको झाया है अपका तो अब आपको ठीचा है आपका अब अब निग्द में कीत आ रहा आप पहले में काम के लिए सुचते देती था अब तो यह सुचता कि कितना काम करती दो मुझा तो मुझा देख आई हैं इनको भी लेकर आई हूँ तो मैं आप चलो मैं वेश्वाती हुआ प्राइब काम कहें हुआ अच्छे से कुछू क्या तरीव लतियांको यह प्राइब के लिए पेर में दाड़ होती बहुत है अच्छा है और यह पएर मोगत ड़न है शूच ग्राइब करें प्राभल là नगत्रह्णी कारती प्राब्लम है प्राइटूर वाकी बन से पहले मैं ठीक हो जाओंगी अपने बच्चों को लेके आउंगी तो आपको कितना राब लगता है भल कितने मिने द्वाई करी एक टोटला आपने? जी मैंने तो शाद अभी एक मेहने खाई है एक के भी ने काई ना? क्या नाम है आपका? मेरा दाम प्रणीब है खारत यो प्रदीव है एक पाड़ गये रहते हैं तर्ट क्या तक्लीफ ही नहीं है वह तो आपके दर्शन कर ने आए मसरा अजिए मेरे को आपके जब भी आतों मैं एक वरी बीटे को लेके आया था जब भी बड़ा प्रशन हूँ आपसे दमिल करके तो आपी भी फिर्म पर संगता हुरी है तो वो उसकी ग्रोथ नहीं होड़ी ड़्टर साथ के पेट में होड़ी जी होगए तीन तीन महीने होगए आपके क्या जासर मतार है जेया कि आपके है जैसन चाहबड़ा कहा है कर ओल्बाग तोन शुचाहिव झाला थी हुध हों जवले सुगते थी हौँ अच्छा अच्छा पाँ पाँ इन रोग है एक दम फिट हो गए एक दम फिट वह एक दम इस वह पर शुगर में कितना राब टका बिन्यस दोह कारे शुगर किया माई चार पांच में रोगए फ़ले शुगर की नीड़त ही जाती चार सो पचानुवे नबबब पचानुवे अगर कोई भी आपको और प्रेसा निया तो जल्द ही अब शीवर लगाने लगे हैं उन शीवरों का आप इस्सा बढ़िये उसमें आपको जो मानसिक आर्थिक और सारे प्रेसानियों से जूज रहे हैं क्योंकि जो हमारी योग की विद्या थी योग के दवारा तो भलवान को पाया जा सकता था ये छोटी मोटी बिमा जा रहे हैं तो आप अपने सेर में भी देख सकते हैं तो उन शीवरों का हिस्सा बनिये और अपने जीवन में परिवर्तन महसूस करिए जितनी भी हमारी जैसे ब्रांचे हैं जो हमारे डाक्टर बैठे वे हैं जैसे नागपूर में हैं बंबे में हैं कुलास नगर में हैं म पतरनाक बिमारियों से बचने और साबधान रहने के लिए वैदिक उप्चार के इस शिविर अभ्यान में योग आयुर्वेद एवं प्राकृतिक चिकित्सा का अनूठा संगम देखनी को मिला अट्रमेटिकली बिमारी आने लग जाती है क्योंकि गवराट ओने लग जाएगी पैसे नहीं है समाज में कैसे बात होईगी कैसे मैं करूँगा यह कैसे करूँगा उप कैसे करूँगा तो आते हैं ठीक उसी तरह लोग इस शेवर में पहुंचे और उन्होंने हाट से संबंधी समस्याओं गैंग्रीन माइग्रेन शुगर बीपी जैसी कई खतरनाक विमारियों में लाप पाया आर जी अगनी होतरी मेरा नाम है मैं पंचकुला से आया हूँ और मेरी मिसिस को हाट की प्रावल में ब्लड प्रेशर भी है और शुगर भी है द्वाईया बहुत लिए उससे आरावनी आया मैं टीवी प्रोग्राम देखा तो अच्छा लगा इसलिए आशिवर में आया हू अनिर्बंतली से फर्स्ट टाइम मैं इनको मिलने हां जे बाकि इनके जो ये घरेलू अपाय बताते मैं करती हूं घर पे सारे हल्दी वला दूद पीने से नेल्स पे तेल लगाने से कुट्टे को रोटी खिलाने से मैं को काफी फ़रक है जैसे पर्सनल लाइफ में दिखते अब तो आप समझे चुके होंगे कैसे लाव पहुंचाता है वैदिक उपचार सेट तो आप भी आज ही वैदिक उपचार के डॉक्टर से फोन पर सलह ले और अपनी किसी भी बिमारी से संबंधित वैदिक उपचार सेट मंगवाएं पर्मन ट्रीटमेंट करवाई थी हाल्दी भी नहीं कभी लिए और कभी लेशनों भी नहीं लिया करता है जब से मिन का परोग्राम सुनता रहे हूं तब से मेरे को मतलब अच्छा मसूस हो रहे हैं जी शेद के अंदर जी नेंदी भी ठीक आती है जी क्योंकि देशी जड़ जी अपने पेट दी कई तखलीप है साजी तभी लिए जी अराम है जी बिलको राम है अपर दवार लेने हैं जी तो चुंदीगर में हम तो कितने जित से बेट करते हैं आपकी भी आएंगे थाम तभाई लेने जाएंगे याब आगे जी तभाई मिल जाएगी अच्छा जी बंसल्टी और उनके अनुभवी डॉक्टरों की टीम ने हमेशा समाज हित में काम किया और जीवन को स्वस्थ बनाने के लिए आयूरवेत का सहरा दिया जिससे बहुत से लोगों को लाब हुआ आए जान लेते हैं कुछ और लोगों से भी जो है अच्छे से समझी है और मुझे बताया है जो मेरी प्रॉब्लम थी उसका क्या सुलूशन है बेटे को दवाई देलाई जी उनको अलर्जी थी और अल्दी का दूद भी रहे हम उससे फाइदा है दीवा भी लगाया जी फूप उससे फाइदा हुआ जी बोत अच्छा जो दिया अपताते 53 इन का वो मैं साल के बाद प्रॉब्लम कर देती हूँ और मैंने अपने जो भी मेरे नो नैहीं जानने वाले सबका शुरू करा रहा है मैं उनसे मिल चुकी हूँ और मैं कांगडा से हूं मुझे रिमोट्राइड अर्थरेटिस की प्रॉलम थी जिए मैं पिछले 18 महीने से वैदियक उप्चार संस्ता से दवाई ले रहा हूं और मुझे लगब 50 प्रतिशत का मतलब फरक नजर आ रहा है जी मुझे श्रीर में जकडन रहती थी उठने बैठने में परिशानी आती थी लेकिन अब मैं खुद उठ चल सकता हूं और अब तो मैं मतलब अकेला रहता हूं और मतलब अब काफी फरक है पहले से मैं मैं चेक अप के लिए ही आया था यहां पर मैं यही कहूंगा कि स्वास्त रहनी के लिए वैदिक उप्चार संस्ता जो है वो एक आजकल के समय में बहुत अच्छा एक स्थान है और मैं कहूंगा कि यहां पर सब लोगों को आकर अपने स्वास्ते का लाब करना चाहिए आप śसी आप में पर लोगों को आपा स्वास्त में बहुते लिएा कर रहता और भाना झूग, आप सफल के लिए रे लिए कि मैं